अखलेश के करीबियों को छीन कर आखिर भाजपा ने समाजवादी पार्टी को कितना बड़ा जटका दिया है इसके साथ जानिये कि जैसे ही ये बड़ी संख्या में नेता भाजपा में शामिल हुए तो समाजवादी पार्टी के अध्यक शकलेश यादब ने किस तरीके से प्रित्क्रिया देते हुए तंजकस डाला साथी जानिये कि जब पाकिस्तान से नौइडा पहुँची सीमा हैदर से मिलने उनके बकील एपी सिंग पहुँचे तो क्या कुछ वो बोल कर चले गए नमस्कार में नाम है मोहित और आप देख रहे हैं हमारा खाश शो आज का यूपी तो शुरुआत करते हैं आज की सबसे बड़ी ख़बर से जी हाँ भारती जनता पाइटी में आज समाजवादी पाइटी राश्री लोगदल और बहुजन समाज पाइटी एक करीब 18 नेताओं ने सरस्ता ग्राण कर ली बता दे कि ये सब भी 18 नेता कोई सामान नेता नहीं जबकि इनमें कई नेता मंतरी सांसद पूर्व सांसद लोगसवा प्रत्याशी तक रहे हैं इनमें एक सबसे जो खास नाम थे, उनमें एक दो रालोट से आने वाले जो कि उनके राजस्भा सांसद भी रहे, इसमें राजपा सैनी रहे इसके साथीजह सहारणपुर्स, जो सपा के पूर मंतिरी रहे, कई बार उसमें साहब सिंग सैनी का नाम भी शामिल है उन्होंने भी आज भाजपा जोइन कर ली इसके साथ जॉनपूर की मचली सहर सीट से जगदीश सोनकर का भी नाम इसमें बताय गया है जगदीश सोनकर चार बार समाजवादी पार्टी से विधायक रहे हैं और उनका 2022 में मचली सहर विधान सभा से टिकेट काट कर रागनी सोनकर को दे दिया गया था जहां तक कयास लगा जा रहे थे कि अखलेश यादब जगदीश सोनकर से नाराज चल रहे हैं जिसकी बज़े सोनकर इस बार टिकेट कर गया इसके साथ ही साथ अगर और नामों की चर्चा करें तो हर्दोई से सपा के पूर सांस्तद अंशुल बर्मा जॉनपूर से सपा के पूर विधायक गुलाब सरोज इसके साथ ही साथ 2019 के लोगसभा चुनाओं में पीम मोदी के खिलाफ सपा के प्रत्याशी के तौर पर लड़ने वाली शानली आदब ने भी आज भारती जंता पार्टी जोइन कर ली जो की एक बहुत बड़ा जटका समाजवादी पार्टी के लिए माना गया है इसके साथ ही साथ जहां सपा और आलडी की नेताओं ने तो भाजपा जोइन की ही कि लेकिन बस पासे भी दो नेताओं ने भाजपा की तरफ अपना हाथ बढ़ा दिया अगर इनकी नामों की चर्चा कहड़े तो आगरा में बसपा के पूर चेर्मेंट जिला सहकारी बैंक के गंगराम कुश्वाहा ने आज भारती जन्ता पार्टी जोईन की तो उनके साथ ही आगरा से ही बसपा के पूर विधानसवा प्रत्याशी रवी भारत द्वाज भी भाजपा में शामिल हो गये। पार्टी के राश्ट्रे अधग्च अखलेश यादब का भी बयान या यू कहे तो ट्वीट सामने आ गया। अभी नेताओं पर तंज किया जो समाजवादी पार्टी छोड़कर भाजपा में चुनाओं से काफी पहले शामिल हो गये। अब बढ़ते हैं अगली ख़बर की तरब। इस सीमा हैदर से मिलने के बाद बाहर एपी सिंग आये तो उन्होंने कहा कि जब अधनान सामी अक्षे कुमार को भारत की नागरिटा मिल सकती है तो सीमा हैदर को क्यों नहीं मिल सकती। आखिर सीमा हैदर ने हिंदू धर्म अपना लिया है हिंदू धर्म के साब से शादी भी कर ली है और इसलाम में तो जो व्यक्ति धर्म परिवर्तन कर ले या मूर्ती पूजन करे तो वो तो काफिर कहलाता है तो फिर आखिर सीमा हैदर को नागरिटा क्यों नहीं मिल सकती। अक्षे कुमार अभी भी कनाडा के नाग रिखा या आप सबको किसी को पता नहीं था क्योंकि वो आप सबको बंगले में एंट्री नहीं करने देते हैं सीमा, सचिन, मीना का घर छोटा है गरीब है लेकिन प्यार में अमीरी गरीबी नहीं देखी जाती इसलिए मैंने जिक्र किया दीपी का पादुकोन और सानिया मिर्जा की तो विवा हुआ चले वो छोड़िये लेकिन और जो अधरान सामी पाकिस्तान से आए और भारत में नागरिक नहीं है लेकिन यहां रह रही है और फिल्म बना रही है सुपर हिट फिल्म अच्छी फिल्म बनाती है अच्छे कुमार जीव अच्छी फिल्म बनाते है जब उन्हें नागरिक्ता मिल सकती है जब इस देश के हज्जारों और लोगों को आजादी के बाद से उन् ने राष्टपती से भी अपील की है कि सीमा हैदर को भारत की नागरिकता दी जाए तो ये था हमारे खाश खबरों का खाश शो आज का यूपी इन खबरों पर आपका क्या कुछ कहना है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताईए तब तक कल मिलते हैं शुक्रिया